दोस्तों, welcome to channel S M M Haat. मैं a.p.vishwakarma आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल S M M हाट में। दोस्तों, आज का वीडियो स्पेसिफिक बहुत खास है और उन लोगों के लिए बनाया गया है जो फार्मा मार्केटिंग में एज अ मेडिकल रैप या मैनेजर काम कर रहे हैं, लेकिन अपने जॉब में किसी न किसी तरह से परेशान रहते हैं, या कंपनी का भाग दौड़ हो, या कंपनी का एटीट्यूड हो, या कंपनी का प्रेशर हो, या कंपनी का अनएथिकल प्रेशर हो, या कंपनी का हैवी टारगेट हो, जो भी कारण हो, या कंपनी का ऊपर सपोर्टिंग सिस्टम नहीं हो, जो भी परेशानी रही हो। लेकिन अगर आप बहुत हैरान हैं, बहुत परेशान हैं, तो क्या आपको pcd करना चाहिए काम? जो बहुत सारी कंपनी, छोटी छोटी कंपनियां का फ्रेंचाइजी ले फ्रेंचाइजी लेकर काम करते हैं, क्या आपको वो करना चाहिए? आज इस पे हम डिस्कस करेंगे और बताएंगे कि आपके लिए क्या उचित है, क्या अनुचित है, क्या राइट है, क्या रॉन्ग है। दोस्तों, आप अगर मेडिकल रैप में काम करते हैं, फार्मा में काम करते हैं, मार्केटिंग में, आप खुद बहुत कुछ जानते होंगे, लेकिन आज हम ऐसे आठ बिंदु पर बात करेंगे, एट पॉइंट पे बात करेंगे, जिसको आप सुनने के बाद खुद डिसाइड कीजिए क्या राइट है, क्या रॉन्ग है, आपको करना चाहिए, नहीं करना चाहिए और कब करना चाहिए। उसके बाद हम भी अपना कंक्लूजन देंगे, हम भी अपना ओपिनियन देंगे। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। जितना भी आठ पॉइंट बताया गया वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और जहां तक रही बात परेशानी की, तो आप अगर मेडिकल रैप काम करते हैं, मैनेजर हैं, area manager, R S M, Z M, जो भी किसी पद पर है, तो बहुत भाग दौड़ वाली बात होती है, बहुत प्रेशर होता है, दिन बहुत मीटिंग होता है, बहुत सिटिंग होता है, बहुत सारी बातें होती है, बहुत एक्टिविटी, बहुत सारी बात होती है। लेकिन आफ्टर ऑल क्या are you satisfied with your job, are you happy with your job? अगर are you getting growth, are you getting some promotion, are you going ahead in your life, आप ज़िंदगी में आगे बढ़ रहे हैं? ये आपको देखना काम है कि आप ज़िंदगी में कितना आगे बढ़ रहे हैं, तरक्की कर रहे हैं, या आपका स्टेगनेंट है। तो अगर आपकी भाग दौड़ है, तो अगर बहुत लोग सोचते हैं कि नहीं, हम अपना हम pcd करके अपना सेल्फ डिपेंडेंट रहेंगे, किसी का प्रेशर नहीं होगा, किसी का बात नहीं सुनना पड़ेगा, किसी का काम नहीं सुनना पड़ेगा, छोटा सा इन्वेस्टमेंट भी हो जाएगा, कम इन्वेस्टमेंट भी हो जाएगा, तो ये सोचना हर लोगों के मन में आता है। और बहुत लोग मेरे भाई लोग करते भी हैं pcd, और किसी को सोचना कोई गलत भी नहीं है। हर आदमी को ज़िंदगी में आगे बढ़ने का, अपना ऑनरशिप लेने का, अच्छे काम करने का, डेवलप करने का, ज़िंदगी में गो हेड इन लाइफ सबका अधिकार है और सही बात है, कोई गलत बात भी नहीं है। लेकिन आज हम अपने एज पर my opinion up, अपने लेवल से जो हमको आया, हम ऐसे आठ बात बताएंगे, पॉइंट बताएंगे, जिसको सुनने के बाद आप डिसाइड कीजिएगा कि आपके लिए क्या राइट है, क्या रॉन्ग है।
क्योंकि नौ, नौकरी छोड़ करके और pcd करना कितना सही होगा, कितना गलत होगा, इसकी क्या क्या परेशानियां बाधाएं हैं, वो तो हम अगले वीडियो में बनाएंगे, लेकिन हम आज इसके बारे में बताएंगे, then you decide. उसके बाद हम भी अपना अपना ओपिनियन देंगे। तो नंबर वन होता है कि अगर आप जॉब करते हैं तो आपका एक फिक्स सैलरी आता होता है, जो भी हो आपका ट्वेंटी थाउजेंड हो, थर्टी थाउजेंड हो, फोर्टी थाउजेंड हो, फिफ्टी थाउजेंड, जो भी एक मेडिकल रैप का सैलरी आता है या मैनेजर का सैलरी आता है, वो बिल्कुल आते रहता है, कहीं कोई डाउट नहीं है। और आपको उसमें अपना घर परिवार बच्चे जितना है एस्टेब्लिशमेंट कॉस्ट जो भी है अपना निकलते रहता है, और साथ में अपना जो भी टी ए डी ए बहुत सारी होती रहती हैं वो भी मिलते रहता है। तो आपका एक फिक्स्ड है कि हर महीना के लास्ट में एक तारीख दो तारीख को चला आएगा, उसमें आपका सब स्मूथ चलते रहता है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। बट जैसे ही आप pcd वाले काम करते हैं तो आपका ये कोई फिक्स नहीं रहेगा, कोई श्योर नहीं रहेगा, कभी आ भी सकता है, कहीं नहीं भी आ सकता है, कभी कम भी आ सकता है, कभी ज़्यादा भी आ सकता है। यहाँ कोई सर्टेनिटी नहीं है, कोई गारंटेड नहीं है कि आपको कितना आएगा कितना नहीं आएगा। नंबर टू कि आप जो है जब किसी कंपनी में काम करते हैं तो आपका बहुत सारा लोग सपोर्टिंग सिस्टम होता है। सपोर्टिंग मतलब आप मेडिकल रैप है तो Area manager है, आर एस एम है, जेड एम है, ए जी एम है, जी एम है, बहुत सारे सपोर्टिंग होता है जहां से आपको एक सपोर्ट मिलता है, आपका काम करने में असिस्ट करते हैं लोग। बट जैसे आप pcd काम करते हैं आपको कहीं से कोई सपोर्ट नहीं मिलेगा, कोई असिस्ट करने वाला नहीं होगा। आप जो भी है अपने आप करना है, अच्छा हो बुरा हो भला हो, जो भी अपने आप सेल्फ डिपेंडेंट रहेंगे, आपको कहीं से कोई सपोर्ट मिलने वाला नहीं है। और सपोर्ट करना, सपोर्ट सिस्टम कभी कभी अच्छा भी होता है। और क्या होता है कि हम ह्यूमन बीइंग हैं, तो हम लोग, हर आदमी को लगता है कि हम जो कर रहे हैं सही है। तो हमारे जब मैनेजर्स होते हैं, कोई ऊपर होते हैं, तो कोई ना कोई हमको गाइड करते हैं कि नहीं यहाँ ये काम करना चाहिए, गलत है सही है। तो यहाँ आपको पीसी pcd वाला में कोई आपको कहने वाला नहीं मिलेगा आप गलत कर रहे हैं, सही कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं। ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है number two. Number three, easy to build brand. चूँकि आप किसी कंपनी के अंडर जब काम करते हैं तो बहुत सारा सपोर्टिंग सिस्टम होता है, कंपनी का स्ट्रेटजी होता है, जी एम होते हैं, बनाते हैं, बहुत सारा इनपुट्स मिलता है, बहुत सारा फंडिंग होता है, बहुत सारी बातें होती हैं जिसको आपको सिर्फ इंप्लीमेंट करना होता है और ब्रांड बिल्ड करना इजी होता है। ऑलरेडी किसी कंपनी का थोड़ा बहुत इमेज होता ही है, अगर बड़ी कंपनी है तो कोई बात नहीं, छोटी कंपनी का भी थोड़ा बहुत इमेज होता है। मार्केट में ऑलरेडी कुछ रोटेशन होता रहता है, रोटेशन होता है, कुछ डेवलपमेंट होता है, कुछ डिमांड होता है, तो आपको easy to brand build.
बट जैसे ही आप pcd काम करते हैं, यहाँ एक एक स्ट्रिप के लिए, एक एक बॉक्स के लिए बहुत टफ कंपटीशन है, आप बहुत हार्ड एंड टफ कंपटीशन है। तो यहाँ निकालना, सेल निकालना, this is not so easy. जितना सोचते हो उतना ईजी नहीं है, मैं बता रहा हूँ आपको, this is not so easy. और यहाँ पर किसी का सपोर्ट भी नहीं मिलेगा और डॉक्टर्स लोग का भी उस तरह का आपका नहीं मिलेगा सपोर्ट जिस तरह से आप बैनर तर बैनर तरह काम करते हैं। यहाँ सोचिएगा उस तरह का, चाहे आप कितना भी परिचित डॉक्टर हो, कितना भी कुछ हो, उसको मन में कहीं ना कहीं कुछ फीलिंग आ जाता है और उस तरह से आपको दिल खोल के नहीं साथ देगा। आप बहुत, अगर बहुत रिलेशन हुआ तो लिखेगा तो बहुत खुल के नहीं लिखेगा, बहुत दो चार स्टेप एक आध बॉक्स ज़्यादा इसका आप नहीं लिखेगा, चाहे आपका कितना भी फ्रेंडशिप हो। नंबर फोर, अगर आप ईगो प्रॉब्लम को साइड कर लें जॉब में, और अगर कुछ में बात सहने की आप में अगर क्षमता हो, बात पचाने की क्षमता हो, कहीं अगर कुछ बात सुनने की कैपेबिलिटी हो, कोई रिएक्ट न करने की कैपेबिलिटी हो, जैसे कान बंद करके सुनते रहे, अपना सर झुका के सुनते रहे, इस तरह का अगर गुण है तो हो सकता है कि आप किसी कंपनी में रिटायरमेंट तक ले लें। बहुत सारा लोग है कि कितना भी ख़राब एब्यूज़ करे, एब्यूजिंग करे, ख़राब लैंग्वेज बोले, this that जो भी बोले, बहुत लोग कान बंद करके सुनते रहते हैं, अपना सुनसान के अपना निकल गए और पूरी ज़िंदगी काट लिए। इस तरह का अगर आप में टैलेंट है तो हो सकता है कि आप ज़िंदगी में रिटायरमेंट भी कंपनी में ले लें। बट pcd में ऐसी रिटायरमेंट की कोई बात नहीं है, डेली चैलेंज है। कब आपका कंपनी से आपका डिस्प्यूट हो जाएगा, कब अच्छा संबंध रहेगा, कब खराब संबंध रहेगा, कब किसी दूसरा को भी माल देना शुरू कर देगा। आपका एक सर्टेन एरिया होता है, आप फुल फ्लेजेज तो है नहीं, आपका सर्टेन एरिया चुपके से किसी को माल दे देगा। अगर आप सेल नहीं कर पाए, आपकी तबीयत खराब हो गई, कंपनी को रिटर्न अगर नहीं मिलेगा तो जो भी pcd वाले हैं आपको जब तक रिटर्न नहीं दीजिएगा आपको वो कंटिन्यू नहीं कर पाएंगे, वो कहीं ना कहीं आपका एग्रीमेंट तोड़ देंगे, कहीं ना कहीं किसी दूसरे जगह माल देने लगेगा। इस तरह की परेशानी आती है जो हाँ वहाँ कोई आपको सुनने वाला नहीं है। पांचवा, जब आप किसी कंपनी में जॉब करते हैं तो एक सामाजिक सुरक्षा भी मिलता है। सोशल सिक्योरिटीज का सिक्योरिटी का बहुत सारा चीज़ होता है। जैसे आपका कुछ ई पी एफ ओ से रिटायरमेंट के बाद आपको मिलेगा, कुछ पेंशन मिलेगा, चाहे कम ही अमाउंट हो, बट एक लाइफ लॉन्ग मिलेगा आपको। आपको कुछ ग्रेचुटी मिलेगा, आपका कुछ बोनस मिलेगा, कुछ अर्न लीव मिलेगा। बहुत सारी बातें होती है जो आपको आ, कुछ कंपनी से अलग से भी कुछ मिल सकता है। अगर कंपनी में आप तीस साल या बत्तीस साल काम किए, रिटायरमेंट लिए सेम कंपनी में या लंबे समय तक काम किए, तो कुछ कंपनी आपको कर सकती है। तो अगर आप हैं तो आप हो सकता है कि आपके लिए कुछ अच्छा ही हो, अपना ज़िंदगी में कुछ कुछ पेंशन थोड़ा बहुत आता है। ई पी एफ ओ का पेंशन बहुत ज़्यादा नहीं होता है, but something is better than nothing कि आप हिसाब से कर सकते हैं। pcd में इस तरह कोई सामाजिक सुरक्षा की बात नहीं है। आपको अपना खुद करना पड़ेगा, चैलेंज को फेस करना पड़ेगा, खुद आपको देखना पड़ेगा अपने आप को भविष्य को कैसे सुरक्षित करें, क्योंकि ना आपको ना रिटायरमेंट मिलने वाला है, ना ई पी एफ ओ से पेंशन मिलने वाला है, ना आपको ग्रेचुटी मिलने वाला है, ना आपको किसी तरह का कोई अर्ली मिलने वाला है, ना किसी तरह का कोई अवार्ड मिलने वाला है, ना कोई बेनिफिट नहीं मिलने वाला है। तो क्या करना पड़ेगा आपको? खुद अपना सब कुछ करना पड़ेगा। ये इसका पांचवा पॉइंट। छठा पॉइंट क्या है दोस्तों, कि आपको कोई रिस्क नहीं रहता, आप रिस्क फ्री रहते हैं, रिस्क लेस रहते हैं। कंपनी में कैसे जी एम स्ट्रेटजी बना रहे हैं, क्या बना रहे हैं, कैसे करना है, जस्ट आपको इन टोटो में आपको सिर्फ लागू कर देना है। अच्छा हो बुरा हो, अगर अच्छा हुआ तो ठीक है, बुरा हुआ तो थोड़ा सा बात बात सुन लीजिए, थोड़ा सा ज़्यादा ईगो मत लाइए, थोड़ा बात पचाने की क्षमता रखिए, रिएक्ट ना कीजिए सीनियर्स को मीटिंग वूटिंग में, तो आप ज़िंदगी काट सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जैसे आप pcd काम करते हैं, अपना काम करते हैं pcd में, तो आपको एक एक दिन का चैलेंज है, एक एक रिस्क है, सब कुछ आप ही को डिसाइड करना है। स्ट्रेटजी हो, पॉलिसी हो, कैसे काम करना है, कैसे सेल लेना है, कैसे नेगोशिएट करना है, कैसे क्या करना है। अच्छा हुआ तब वो ठीक, बुरा हुआ तब वो ठीक, you are responsible. नौकरी में क्या है, अच्छा हुआ तो हम, बुरा हुआ तो कंपनी के स्ट्रेटजी रिस्पॉन्सिबल है, डिफरेंस। और सातवां, आप इस कंपनी में जॉब करते हैं तो बिल्कुल आप कंफर्ट जोन में है, बिल्कुल आराम से है, कहीं आपको कोई दिक्कत नहीं, कहाँ से माल मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है, कौन बनवा रहा है, कौन क्या कर रहा है, कौन पेमेंट ले रहा है, कौन दे रहा है, इससे कोई मतलब नहीं है, कैसे ट्रांसपोर्ट से आ रहा है, कैसे नहीं आ रहा है, बहुत क्या लॉजिस्टिक का इशू है, क्या क्रेडिट का इशू है, बहुत ज़्यादा लफड़ा नहीं है आपको। आपको सिर्फ माल को प्रमोट करना है, डॉक्टर के पास सेल निकालना है, पेमेंट भेजना है, डॉक्टर्स कवरेज करना है, ये आपका है। लेकिन जब आप pcd काम करते हैं तो वो क्या करना है आपको, एक एक चीज़ की आपकी जिम्मेवारी है, कब माल मंगाना है, क्या इन्वेंट्री मेंटेन करना है, कैसे पेमेंट कलेक्शन करना है, कैसे माल लिक्विडेट करना है, कैसे डॉक्टर से नेगोशिएट करना है, कैसे आपको रिजल्ट लेना है, आपका कैसे अगर मान लिया एक्सपायरी हुआ तो कैसे आपका चला जाता है, डैमेज हो जाता है, यहाँ कोई भरपाई करने वाला नहीं है। तो ये आपका सब कुछ, you will lose your own property, own money. तो क्या हुआ, यहाँ जहाँ आप कंपनी में आप कंपनी का लूज हुआ कुछ, अगर एक्सपायरी ब्रेकेज कुछ भी हुआ, वहाँ आपका pcd में अपना सब कुछ हो गया। तो ये करना पड़ेगा। और आठवां और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ पे जब आप काम करते हैं तो आप एम्प्लॉय का फीलिंग होता है, और एम्प्लॉय है भी। आप किसी कंपनी में जब जॉब करते हैं तो you are working like a employee, आप कंपनी का एक एम्प्लॉय हैं, एम्प्लॉय के रूप में काम करते हैं, तो आपको है भी एम्प्लॉय, सब स्ट्रेटजी फॉलो करते हैं, सुनते हैं बात, मीटिंग अटेंड करते हैं, काम करते हैं, जो हुआ हुआ, नहीं हुआ नहीं हुआ, अपना अलग बात हुआ। लेकिन जब आप pcd करते हैं तो होता है कि माने फॉल्स ऑनरशिप की भावना आती है, आपको लगता है कि आप कंपनी के ऑनर है इस टेरिटरी में एरिया, बट ऐसी कोई बात है नहीं। pcd का मालिक तो आप नहीं है, ब्रांड तो आपका नहीं है। जैसे कहा जाता है कि माने किराए का महल से अच्छा होता है अपना माने झोपड़ी।
कहा जाता है कि बहुत बड़ा नौकर होने से अच्छा है छोटा मालिक होना, लेकिन यहाँ तो मालिक हुए नहीं। आप उसमें भी किराए घर में थे, यहाँ भी किराए घर में है, उसमें भी दूसरा का टर्म कंडीशन पे है, इसमें भी दूसरा का टर्म कंडीशन पर है। तो ये जो फॉल्स ओनरशिप वाली भावना होती है, फॉल्स है, ऐसा कुछ नहीं है। जब कंपनी चाहेगी उसको रिक्वायर्ड सेल नहीं मिलेगा तो आपको हटा सकता है, एग्रीमेंट चेंज कर सकता है, एग्रीमेंट तोड़ सकता है, किसी दूसरा को माल दे सकता है, और आपका जितना है किया धराया वो सब मिट्टी में मिल जाएगा। ब्रांड लिखवाना this is not a joke. एक लंबे समय के बाद ब्रांड बिल्ड करना बहुत आपका मेहनत। जैसे आप कंपनी में छोड़ते हैं, मान लीजिए दस साल बीस साल जितना साल काम किए, छोड़ने के बाद आप जीरो हो गए, आपका कुछ नहीं हुआ। वैसे pcd में चार साल पाँच साल काम किए, अगर मान ले उसको चेंज कर दिया, अगर अदर को दिया तो फिर आप जीरो हो गए। और आज के डेट में किसी के पास से इतना बार बार इनिशिएट करना, बार बार शुरुआत करना, इतना this is not a joke, ये मजाक नहीं है। तो दोस्तों ये आठ पॉइंट हम बताएं, अब आप डिसाइड कीजिएगा आपके लिए क्या राइट है क्या रॉन्ग है। लेकिन अगर मेरी मानिएगा, आप डिसाइड कीजिएगा अपना पहलू पर इसमें क्या चैलेंजेज है, क्या चुनौतियां हैं, क्या बेनिफिट क्या लॉस है नौकरी में या pcd में। लेकिन जहां तक मेरी बात है, अगर आप, मेरा ये opinion, as per my opinion, अगर आप हैरान है, परेशान है, अगर आप में कैपेबिलिटी है, अगर आप में रिस्क लेने की क्षमता है, अगर कुछ आगे बढ़ने की क्षमता है, तो आप अगर करना है तो नौकरी के बाद बिल्कुल फुल फ्लेज्ड काम कीजिए, सब कुछ एस्टेब्लिशमेंट के साथ, एवरीथिंग एवरीथिंग रजिस्टर्ड के साथ, सब कुछ एवरीथिंग के साथ अपना स्टार्ट कीजिए और ऑन मार्केटिंग स्टार्ट कीजिए, वो ज़्यादा बेटर है रेदर देन कोई pcd. तो ये हमारा ओपिनियन है और आप you can जज, you are the best जज कर सकते हैं कौन आपके लिए अच्छा है कौन बुरा है। आप अपनी कैपेबिलिटी, अपनी क्षमता, अपनी सिचुएशन आपसे ज़्यादा कोई नहीं जानता है। हमको लगा कि बहुत हमारे pcd वाले भाई काम करते हैं, तो हमको लगा कि इस पर एक वीडियो बनाना चाहिए, तो हमने ये वीडियो को बनाया। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, channel S M M hat को सब्सक्राइब करें। कुछ पूछना चाहे तो अपना कमेंट में अपना पूछें, and you feel free to contact me any time anywhere, I am ready for your service. दोस्तों मेरा पर्पस है कि मैं अपने फ्रेंड्स की, अपने दोस्तों को ज़िंदगी में जितना वैल्यू ऐड कर सकूं मैं करूंगा और मैं करना चाहता हूं। मैं पिछले चौबीस ईयर से pharmamarketing में सक्सेसफुली काम कर रहा हूं। हम सब एक एक पहलू को जानते हैं, एक एक बिंदु को जानते हैं, एक एक चीज़ को हमने देखा है, हमने जाना है, हमने समझा है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप अपना कमेंट दीजिए, अपना रिएक्शन दीजिए, कुछ गलत बोले तो उसको सुधारिए, कुछ नया जानकारी चाहिए तो ऐड कीजिए। और thanks for watching this video. फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। आज के वीडियो में इतना ही। Thank you.